नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है शिव्ज मिसिक अकेडमी चैनल में आप लोगोंने कई बार एम्बूलेंस, फायर ब्रेगेड या फिर जितनी भी इमर्जनसी विकल्स होते हैं उनका जो सैरन होता है, उनकी अबाद को कभी नोटिस किया होगा अगर नहीं किया है तो अब कभी जब आप सुनेंगे तब उसको आप ध्यान से सुनिएगा कि इसमें कौन-कौन से स्वर हो सकते हैं ठीके दोस्तों, तो हम बात करते हैं इसी चीज पर, इसी टॉपिक पर कि जब आप नोटिस करते हैं तो आपको एक ऐसा साउंड सुनाई देता है कि जो आपको तुरंत नोटिस हो मतलब कि अगर आप नहीं सुन रहे हो तब भी आपको वो सुनाई दे और लोग उस रास्ते से हट जाएं ताकि एमबुलेंस या फायर ब्रिकेट को रास्ता मिल सके ठीक है दोस्तों तो वो साउंड होता है मतीवर का मतलब कि आपने अगर डिफरेंस कोई नोट लिया है तो उसके बाद जब आप मतीवर बजाते हैं तो वो एक बेचेरी से साउंड क्रियेट करता है मैं पिछले लेसंस में भी कहा था तो ये साउंड आपको नोट कर रहा है जैसे माल लीजे सी शार्प को मैंने सामाना तो उसके एकॉर्डिंग मतीवर क्या होगा ये मर्शुद इसके बाद मतीवर अब देखिए सा के बाद आप मतीवर बजाएंगे तो ठीक है दोस्तों तो यही साउंड कंट्यूनिस चलता रहता है अब जरूरी नहीं कि सीशा आपसे उन्होंने सामाना हो जो भी अलग-अलग इसके लोग सकती है जैसे माल लेजे अगर डी से स्टाट करता हूँ तो इसका जो मतीवर होगा वो ये होगा तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ जो भी मैंने एक रिफ्रेंस नोट लिया है उसके अकॉर्डिंग उसका मतीवर बजाया तो यही चीज है जो आपको सराउंडिंग में नेचर में आप्जर्व करना होता है तभी आप म्यूजिक से इंट्रेस्टेट होंगे और आपको चीज हैं यह लोग कोई और दूसरा स्वर लगाते हैं माललीजे कि जो सा के बाद मर शुद्ध लगाते हैं तो हम जानते हैं कि जैसे हम किसी नोट रिफ्रेंस तो वो sound उनके दिल पर पढ़ता ही पढ़ता है क्योंकि एक बेचैनी से sound है ऐसा लगता है कि मतलब किसी ने दिल में एक sound को साथ या ऐसा के बाद जब मर्तिवर करते हैं तो वो एक बेचैनी से sound है वो आपको observe करना है ठीक है दोस्तों तो इस वीडियो में सर्फ इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप लाइक ज़रूर करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबहें ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सकें